हमने अब तक कई प्रकार के सिद्धांत तथा मॉडल देख लिए हैं जो हमें यह समझने में मदद करते हैं कि अणुओं में आबंधन यानी बॉन्डिंग कैसे होती है। इससे पहले के वीडियो में हमने वैलेंस बॉन्ड सिद्धांत यानी संयोजकता आबंध सिद्धांत के बारे में समझा, जो बताता है कि किसी अणु के बनते समय किस प्रकार परमाणु कक्षकों के संयोजन से रासायनिक आबंध बनते हैं। वहीं दूसरी ओर अणुकक्षक सिद्धांत यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी आबंधन को आणविक कक्षकों के संबंध में समझाता है, जो परमाणु कक्षकों के संयोजन से बनते हैं। तो इस वीडियो में हम एक प्रश्न के माध्यम से यह समझने का प्रयास करेंगे कि अणुकक्षक सिद्धांत की सहायता से विभिन्न अणुओं के लिए हम आबंध की सामर्थ्य यानी स्ट्रेंथ या आबंध की कोटि यानी ऑर्डर कैसे ज्ञात कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसकी आबंध कोटि यानी बॉन्ड ऑर्डर उच्चतम है, और हमारे विकल्प हैं C two plus, O two तथा एन ओ प्लस। अब इस प्रश्न को हल करने के लिए हमें यह पता होना चाहिए कि आबंध कोटि यानी बॉन्ड ऑर्डर ज्ञात कैसे करते हैं, है ना। तो आबंध कोटि यानी बॉन्ड ऑर्डर बी ओ को ज्ञात करने के लिए सूत्र है एक बटे दो गुणा N B minus N A. यहाँ पर एन बी आबंधी कक्षकों यानी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और एन ए प्रति आबंधन कक्षकों यानी एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। तो चलिए अपने इस सूत्र को हम इन विभिन्न अणुओं पर प्रयोग करके इनकी आबंध कोटि ज्ञात करते हैं। अब एक कार्बन परमाणु में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो C two plus के लिए C2 में बारह इलेक्ट्रॉन होंगे। साथ ही यहाँ पर एक प्लस वन धनात्मक आवेश है, जिसका अर्थ है कि इसमें एक इलेक्ट्रॉन कम है, यानी C2 plus में कुल ग्यारह इलेक्ट्रॉन होंगे। इसके आधार पर यदि हम C2 plus का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएं तो वह कुछ ऐसा दिखेगा। तो हमारे पास है sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, pi two P X two और पाई टू पी वाई वन। अब हमने दूसरे अध्याय यानी परमाणु की संरचना में पढ़ रखा है कि परमाणु कक्षकों के पदों में किसी अणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा दिखता है, है ना। लेकिन आणविक कक्षकों के पदों में अणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऐसा दिखाई देता है। तो यदि हम इस सूत्र को इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर लागू करें तो हमें बॉन्ड ऑर्डर यानी आबंध कोटि प्राप्त हो जाएगी। तो आबंध कोटि बी ओ ये बराबर हुई एक बटे दो गुणा एन बी, एन बी यानी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स यानी आबंधी कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो ये क्या हुई? ये हुई sigma one S two, sigma two S two, Pi two P X two और pi two P Y one, यानी दो दो चार, दो छः और एक सात। सात माइनस प्रति आबंधन या एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, यानी sigma star one S two, sigma star two S two, यानी दो और दो चार। तो ये हो गया हमारा वन पॉइंट फाइव। तो सी टू प्लस की आबंध कोटि हुई वन पॉइंट फाइव। क्या आप सोच सकते हैं कि 1.5 आबंध कोटि का 1.5 बॉन्ड ऑर्डर का क्या अर्थ हुआ? तो भौतिक रूप से इसका अर्थ है कि दोनों कार्बन परमाणु एक ऐसे आबंध से जुड़े हैं जो एकल आबंध से तो अधिक मजबूत है, लेकिन द्वि आबंध की तुलना में, डबल बॉन्ड की तुलना में दुर्बल है। इसका अर्थ है कि सी टू प्लस में इलेक्ट्रॉन पूरे अणु में विस्थानित यानी डीलोकलाइज्ड होते हैं, जबकि एक सामान्य कोवेलेंट बॉन्ड यानी सहसंयोजी आबंध में साझा होने वाले इलेक्ट्रॉन दोनों परमाणुओं के बीच के क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉनों का यह विस्थानन अणुकक्षक सिद्धांत की एक विशेषता है और इसी की वजह से हमें इस प्रकार की आबंध कोटियां मिल सकती हैं जो पूर्ण संख्याएं न हों। चलिए अब अपने अगले विकल्प ऑक्सीजन को देखते हैं। तो ऑक्सीजन में 16 इलेक्ट्रॉन होते हैं। यदि हम ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएं तो वह कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ हमारे पास है sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, sigma two P Z. यहाँ sigma two P Z pi two P X तथा पाई टू पी वाई कक्षकों से पहले आ रहा है। यदि हम इसकी तुलना सी टू प्लस के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से करें जो हमने थोड़ी देर पहले देखा था, तो हम देख सकते हैं कि पाई टू पी एक्स तथा पाई टू पी वाई अणुकक्षक पहले भरते हैं, जिसका अर्थ है कि इन कक्षकों की ऊर्जा निम्न है, कम है। लेकिन ऑक्सीजन के लिए सिग्मा टू पी जेड कक्षक की ऊर्जा पाई टू पी एक्स तथा पाई टू पी वाई से कम है। आणविक कक्षकों की ऊर्जा का इस प्रकार उल्टा होना एस पी संकरण की वजह से होता है। दूसरे आवर्त के वह तत्व जो ऑक्सीजन से हल्के होते हैं, जैसे लिथियम, बेरिलियम, कार्बन, नाइट्रोजन इत्यादि, इनमें टू एस तथा टू पी कक्षकों के बीच ऊर्जा का अंतर काफ़ी कम होता है। इन दोनों आणविक कक्षकों में ऊर्जा के अंतर के कम होने की वजह से इनमें काफ़ी संकरण होता है, काफ़ी हाइब्रिडाइजेशन होता है। इस टू एस तथा टू पी संकरण की वजह से पाई टू पी एक्स तथा पाई टू पी वाई अणुकक्षकों की ऊर्जा सिग्मा टू पी जेड अणुकक्षक की तुलना में कम होती है। जैसे जैसे हम ऑक्सीजन और अन्य ऐसे अणुओं की ओर बढ़ते हैं जिनमें अधिक संख्या में इलेक्ट्रॉन हैं, टू एस कक्षक अधिक स्थायी होता जाता है तथा इन दो कक्षकों के बीच में ऊर्जा का अंतर बढ़ता जाता है। इन कक्षकों की ऊर्जा में अंतर जितना अधिक होता है, इनके संकरित होने की, मिक्स होने की संभावना उतनी ही कम होती जाती है, क्योंकि हम जानते हैं कि कक्षकों के संकरित होने के लिए उनकी ऊर्जाएँ लगभग एक जैसी होनी चाहिए। और इसीलिए जैसे जैसे हम भारी तत्वों की ओर बढ़ते हैं, यानी वह निकाय, वह सिस्टम्स जिनमें 16 से अधिक इलेक्ट्रॉन हैं, एसपी संकरण होने की संभावना कम होती जाती है। चलिए अब हम अपने प्रश्न पर वापस चलते हैं। तो इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर ऑक्सीजन की आबंध कोटि क्या होगी? आबंध कोटि होगी बी ओ बराबर एक बटा दो गुणा एन बी, एक दो तीन चार पाँच, पाँच गुणा दो दस माइनस एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो दस माइनस छः, इसको हल करने पर हमें प्राप्त होता है दो। तो ऑक्सीजन की आबंध कोटि दो है। चलिए अब NO plus को देखते हैं, जो कि एक हीट्रोन्यूक्लियर या विषम नाभिकीय अणु है। तो इसके लिए हम कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या की गणना कैसे करेंगे? तो NO plus के इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी N में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्लस O में इलेक्ट्रॉनों की संख्या माइनस एक इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इस पर एक प्लस आवेश है। तो ये होगा सात प्लस आठ यानी कि पंद्रह माइनस एक यानी चौदह इलेक्ट्रॉन। तो NO plus में कक्षकों के भरने का क्रम C2 plus के समान होगा, ना कि ऑक्सीजन के। और ऐसा इसलिए क्योंकि ऑक्सीजन में 16 इलेक्ट्रॉन है लेकिन NO plus में खाली 14 इलेक्ट्रॉन है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कुछ इस प्रकार होगा। तो यहाँ हमारे पास है sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, pi two P X two, pi two P Y two, sigma two P Z two. तो यहाँ हम देख सकते हैं कि पाई टू पी एक्स तथा पाई टू पी वाई कक्षक सिग्मा टू पी जेड कक्षक से पहले भरते हैं, और जैसा कि हमने पहले भी बताया ऐसा एस पी संकरण की वजह से होता है। चलिए अब इसके लिए भी बॉन्ड ऑर्डर या आबंध कोटि ज्ञात कर लेते हैं। तो हमारा बॉन्ड ऑर्डर होगा एक बटे दो गुणा आबंधी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो दो चार छः आठ और ये दस माइनस प्रति आबंधी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन की संख्या यानी दो और ये चार।
तो NO plus की आबंध कोटि है तीन। तो यहाँ हमारे C2 plus की आबंध कोटि थी 1.5, हमारी ऑक्सीजन की आबंध कोटि थी टू और हमारे NO plus की आबंध कोटि है तीन। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि NO plus की आबंध कोटि सबसे उच्च है। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर NO plus है।